हेलो फ्रेंड्स, आज के Video में मैं आपका स्वागत करता हूं। मैं Nilesh Kumar. तो आज जो मैं आपको जानकारी देने वाला हूं वह BA part 1 previous year question paper बताऊंगा, जो कि ऑनर्स और सब्सिडरी का है और जो कि 100 मार्क्स का आपका जो एग्जाम होगा उन्हीं का क्वेश्चन आज मैं पूरी डिटेल के साथ बताने वाला हूं। तो Video को अंत तक जरूर देखें जिससे आपको पूरी इन्फॉर्मेशन प्राप्त हो। तो यह जो आप स्क्रीन पे देख रहे हैं यह 2018 में क्वेश्चन पूछे गए हैं और इसी तरह का क्वेश्चन आपसे एग्जाम में पूछे जाएंगे। सबसे पहले तो आप समझ लें कि यह 2018 में पूछे गए हैं और 100 मार्क्स का एग्जाम आपका होगा। यह आरबीएच पेपर है, यहाँ पे आप देख सकते हैं, जिसको आरबी हिंदी भी हम लोग बोलते हैं। तो जो भी सब्जेक्ट आरबी हिंदी लिए हैं या आरबी हिंदी इसको बोला जाता है और 100 मार्क्स का यह है। तो पहला जो क्वेश्चन है वह ऑब्जेक्टिव टाइप का क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे एग्जाम में, जो कि 20 मार्क्स का क्वेश्चन यहाँ पे आप देख रहे हैं। तो पहला, और आपको 3 घंटे का समय दिया जाएगा। तो सबसे पहला क्वेश्चन जो आप स्क्रीन पे देख रहे हैं यह है, परीक्षार्थी यथासंभव अपने शब्दों में उत्तर दें और उपरांत के अंक प्राप्त घातक हैं। तो सबसे पहला जो क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे वह 20 मार्क्स का रहेगा और जो कि ऑब्जेक्टिव प्रश्न पूछे जाएंगे। तो पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित वस्तुनिष्ठ प्रश्नों के उत्तर दें। क्वेश्चन ए है, आचार्य रामचंद्र शुक्ल की कौन सी रचना आपके पाठ्यक्रम से है? क्वेश्चन ख, आचार्य रामचंद्र शुक्ल कवि हैं या आलोचक? क्वेश्चन सी, मीर और मिर्जा किस कहानी के पात्र हैं? क्वेश्चन डी, राम प्रेमचंद्र का असली नाम क्या है? क्वेश्चन अड़ो, करवा का व्रत कहानी का नायिका का नाम लिखे। क्वेश्चन च, करवा का व्रत कहानी के लेखक का नाम लिखे। क्वेश्चन छह, दीन दयाल कहानी किस कहानी का पात्र है? क्वेश्चन च झ, राकेश मोहन कौन सी कहानी आपके पाठ्यक्रम से है, पाठ्यक्रम में है? क्वेश्चन झ, मजबूरी कहानी की लेखिका का नाम लिखें। क्वेश्चन अ, कमलेश्वर की कौन सी रचना आपके पाठ्यक्रम में है? क्वेश्चन ट, निराला का पूरा नाम लिखें। क्वेश्चन छह, निराला किस वाद के कहानी कवि है? तो यह जो पहला क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे 20 प्रश्न 20 नंबर का आपसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जो कि को से ट तक पूछे गए हैं और यह 20 नंबर का क्वेश्चन है आपका। उसके बाद क्वेश्चन आरो नंबर है, मैं नीर भरी दुख की बदली में कवित्री में अपनी तुलना किससे की है? क्वेश्चन ढ, नेपाली का पूरा नाम लिखें। क्वेश्चन नौ, रामधारी सिंह दिनकर किस विश्वविद्यालय के कुलपति थे? क्वेश्चन त, दिनकर का पूरा नाम था, पूरा नाम, पूरा जन्म ज, नहीं, दिनकर का जन्म कहाँ हुआ था? क्वेश्चन था, अकाल और उसके बाद कविता के कवि का नाम लिखें। हिमालय का संदेश किसकी रचना है? क्वेश्चन ठ, ताल जल के रचयिता का नाम लिखे। क्वेश्चन नौ, मेरा देश मेरा गरीब कबीला के लेखक कवि का नाम लिखें। तो यह क्वेश्चन 20 नंबर का क्वेश्चन पूछे गए थे जो मैंने अभी आपको बताया। और क्वेश्चन खो जो है यह है निम्नलिखित, क्वेश्चन खो जो है वह है निम्नलिखित में से किन्हीं एक का उत्तर दें। तो जो कि 15 नंबर का आपसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे। क्वेश्चन ख, तो को है हिमालय का संदेश अथवा वर के वर दे वीणा वादनी शीर्षक कविता का भावार्थ लिखे, जो आपको लिखना है। और क्वेश्चन ख जो है निराला अथवा रामानुज के कवि परिचय दे। तो निराला अथवा रामानुज के बारे में आपको उनके परिचय को देना है कविता का, कवि का। और क्वेश्चन तीन जो है वह है निम्न पंद्रह नंबर का क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे, तीन नंबर का प्रश्न जो कि यहाँ पे आप देख सकते हैं। और इसमें क्वेश्चन है निम्नलिखित में से किन्हीं एक का उत्तर देना है आपको। कड़वा का व्रत अथवा परमात्मा का कुत्ता शीर्षक कहानी का सारनाथ लिखना है। उसके बाद जो खो नंबर क्वेश्चन है प्रेमचंद्र अथवा मन्नू भंडारी साहित्य परिचय दे। तो यह इनमें से आप क्वेश्चन थ्री में से आपको एक क्वेश्चन को आपको बनाना होगा, किन्हीं एक का उत्तर देना होगा। और क्वेश्चन फोर जो है वह दस नंबर का क्वेश्चन है। तो निम्नलिखित में से किन्हीं दो का भावार्थ लिखना है आपको। क्वेश्चन क है विस्तृत नभ का कोई कोना, मेरा न कोई अपना होना, परिचय इतना इतिहास यही। तो यह पहला स्लोगन है जो कि क्वेश्चन फोर है। उसके बाद जो आप देख रहे हैं उमड़ी कल थी मिट आज चली, और अथवा में जो क्वेश्चन दूसरा दिया है यहाँ पे अथवा जो देख रहे हैं आप, दूसरा क्वेश्चन है चम चमक उठी घर भर की आंखें, कई दिनों के बाद कौवे न खुजलाई पंखे, कई दिनों के बाद। तो यह दो क्वेश्चन है जो कि पंद्रह नंबर का क्वेश्चन पूछे जाएंगे। और खो क्वेश्चन जो है यह है दुख के वर्ग में जो स्वर्ग भय का है वही स्थान आनंद के वर्ग में उत्साह का है। और अथवा में आपको है, तुम सब भी कुत्ते हो और मैं भी कुत्ता हूँ, फर्क सिर्फ इतना है कि तुम लोग सरकार के कुत्ते हो और हम लोग हड्डियाँ चूसते हो और सरकार की तरफ भोगते हो। तो यह क्वेश्चन फोर था जो कि खो था। अब क्वेश्चन फाइव जो है दस नंबर के प्रश्न पूछे जाएंगे, यहाँ पे देख सकते हैं दस नंबर का, जो कि है निम्नलिखित शब्दों के अंग्रेजी रूप लिखना है आपको, जो कि टंकन, संचिका, निविदा, सूचना, मुख्यमंत्री, शीर्षक, शिक्षक, संसद, प्रशाखा पदाधिकारी और अभिकर्ता प्राचार्य। तो इनके अंग्रेजी रूप आपको लिखना है। और क्वेश्चन सिक्स जो है निम्नलिखित अब क्वेश्चन सिक्स जो है अपने मित्र को एक पत्र लिखना है जिसमें प्रतियोगिता परीक्षा के तैयारी का वर्णन कर, करना हो। और अथवा में जो है अपने भाई को पत्र लिखे जिसमें किसी रोचक यात्रा का वर्णन हो। क्वेश्चन सिक्स है जो कि दस नंबर का क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे। और क्वेश्चन सेवन जो कि दस नंबर का है, और निम्नलिखित में से किन्हीं एक का पलवन करें। क्वेश्चन का है होनहार बीरबल के होते चिकने पात। क्वेश्चन ख है न राधा को नौ मन तेल होगा न राधा नाचेगी। तो यह क्वेश्चन सेवन था जो कि दस नंबर का क्वेश्चन आपसे पूछे गए हैं। और क्वेश्चन एट जो है उसके बाद गो नंबर भी है अहिंसा परमो धर्म। फिर क्वेश्चन एट है जो कि दस नंबर का है, जो कि अशुद्धि दिया गया उनको शुद्ध करके आपको लिखना है, निम्नलिखित अशुद्धियों को शुद्ध करें। क्वेश्चन का है मेरा और आपका घोर संबंध है। क्वेश्चन ख श्री राम के एकमात्र पिता चल बसे। क्वेश्चन गो आपको दवा लेना चाहिए। क्वेश्चन घ केवल वचन मात्र में क्या दरिद्रता है। क्वेश्चन अ कृपया मेरे आवेदन पत्र को स्वीकार करने की कृपा करें। क्वेश्चन च मेरे घर में केवल एकमात्र एक चपरासी है। क्वेश्चन छ पति पत्नी आई है। क्वेश्चन झ ठंडा घड़े का पानी पिलाइए। क्वेश्चन झ तुम मेरे तुम केवल बोलना पात्र जानते हो। क्वेश्चन झ तुम अपनी इच्छा से यह काम किया है। तो यह क्वेश्चन पार्ट वन का क्वेश्चन था जो मैंने अभी आपको दिखाया।
तो यह क्वेश्चन पार्ट 1 का था, 2018 में पूछे गए हैं, जो कि 100 मार्क्स का क्वेश्चन था। और आरबी, इसको हिंदी भी बोलते हैं, आरबी हिंदी यहाँ पे भी आप देख सकते हैं। और पहला जो मैंने बताया इसी तरह का क्वेश्चन आपसे एग्जाम में पूछे जाएंगे, जो मैंने अभी आपको बताया है। और आशा करता हूं कि आप अच्छे से समझ गए होंगे जो मैं अभी आपको क्वेश्चन पेपर दिखाया हूं। और वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ एक लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें और अपने दोस्तों को शेयर जरूर करें इस वीडियो के माध्यम से कि उनको एग्ज़ाम का जो पैटर्न मैंने अभी बताया इसी तरह का एग्ज़ाम पूछे जाएंगे एग्ज़ाम में, तो शेयर जरूर करें और लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।